Hey guys, welcome back to my channel, I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी pregnancy को enjoy कर रहे होंगे जैसे ही कोई lady pregnant होती है, उसके मन में बहुत सारी उतसुता रहती है यह जानने की कि उसको baby wife होगा या उसको baby girl होगी यह सिर्फ pregnant lady के नहीं, उसके husband के, उसके family members के, उसके relatives के सब की मन में रहता है कि क्या होने वाला है और सब लोग यह guess भी करते हैं, बहुत सारी लोग अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं pregnant lady को देखके, उसके symptoms को देखके कि क्या होगा तो इस वीडियो में हम जानेंगे वो 10 symptoms के बारे में जो की बहुत common है, बहुत बार आप सुनेंगी भी उनको, तो उनहीं की symptoms के बारे में हम जानेंगे तो चलिए without delay, वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो यूसफुल लगे, तो फ्लीज वीडियो को लाइक जरू करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं मेरे चैनल पे तो तो अगर हम बात करें पहले symptom के बारे में, तो ऐसा बहुत बार बोला जाता है कि अगर आपने baby girl conceive की है, तो आपकी जो सुंदरता है, वो और ज्यादा बढ़ जाती है, आपकी skin पे glow ज्यादा बढ़ जाता है, वहीं अगर आपने baby boy conceive किया है, तो आपका glow जो है, वो सब मुर्जा जाता है, नेक्स symptom के बारे में बात करें, तो अगर pregnancy के दौरान आपकी skin जो है, वो नर्म हो गई है, soft हो गई है, तो भी ऐसा बोला जाता है, कि आपने baby girl conceive की है, और वहीं अगर आपकी skin बहुत ज़्यादा dry है, आपके हाँ dry हो रहे है, आपके जो skin face है, वो dry ह हो रहा है, तो आप समझ जाहिए कि आपने baby boy conceive किया है, नेक्स symptom की बात करें, तो ये बहुत ज़्यादा common है, ऐसा बोला जाता है, कि अगर आपको morning sickness बहुत ज़्यादा होती है, जी, मिशलाना, उल्टी आना, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आपने baby girl conceive की है, और अग अगर आपने baby girl conceive की है, तो आपके बाल बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, प्रेगनेंसी के दोरान, और अगर आपने baby boy conceive किया है, तो आपके बाल बहुत अच्छी हो जाते है, घने हो जाते है, लंबे हो जाते है, ऐसा बोला जाता है, और मेरे साथ में ये बिल्कुल ठीक प्रेग्नेंसी के दौरान बहुत अच्छे हो गए थे लेकिन प्रेग्नेंसी के बाद बहुत बाल जड़े हैं नेक्स्टम के बारे में बात करें तो ऐसा बोला जाता है कि अगर आपकी जो थाइज है उनके पास चर्वी बहुत ज्यादा हो रही है फैट जमा हो रहा है तो आपने बेबी गर्ल कंसीव की है और अगर ऐसा नहीं हो रहा है आपके बॉड़ी में ज्यादा फैट नहीं हो रहा है तो आपने बेबी बॉय कंसीव किया है ऐसा देखा भी जाता है जो लोग baby boy को जन्द देती हैं वो थोड़ा पतली दूबली रहती है जादा fat gain नहीं करती है लेकिन जिन ने baby girl conceive किया होता है वो बहुत जादा weight gain कर लेती है फिर बहुत जादा fat आ जाता है next symptom की बारे में बात करें तो ऐसा बोला जाता है कि पेट के अगार को देखके easily आप जान सकते हैं कि अनुमान लगा सकते है कि क्या होने वाला है तो ऐसा बोला जाता है कि अगर आपका पेट आगे की तरफ बढ़ रहा है तो baby girl conceive की है और अगर आपका पेट चारो तरफ फैल र तो आपका मीठा खाने का बहुत जादा मंगरता है और क्युटím जब मैं खाती लोग बोलते थे लेकिन अइसा नहीं हुआ next symptom के बारे में बात करें तो ऐसा बोला जाता है कि अगर आपको कम भूख लगती है pregnancy में ये कुछ खाने का इच्छा नहीं करता है तो ऐसा बोला जाता है कि आपने baby girl conceive की है और अगर आपको बहुत भूख लगती है थोड़ी थोड़ी देर में आपको खाने का मन करता है तो आपने baby boy conceive किया है क्योंकि ऐसा बोला जाता है baby boy जो होते हैं वो मा से जादा energy लेते हैं इसलिए भूग थोड़ी थोड़ी देर में लगती रहती है ऐसा भी बोला जाता है कि अगर आपकी pregnancy गर्मियों में हुई है आपने conceive गर्मियों में किया है तो वो baby girl होगी और ठंडो में अगर conceive किया है तो वो baby boy होगा next symptom के बारे में बात करें जो कि आपको six month के बाद देखने को मिल जाता है वो होता है baby की हलचल, baby के moments तो ऐसा बोला जाता है कि अगर कम हलचल है, baby कम moments कर रहा है तो आपको baby girl होगी और baby अगर बहुत जादा active है, बहुत जादा moments feel हो रहे है हलचल फील हो रही है तो आपको baby boy होगा और मेरे साथ में यह सही था, मेरा baby बहुत जादा moment करता था, बहुत हलचल करता था और मुझे baby boy हुआ था, तो कुछ symptoms, जो 10 यह symptoms मैंने बताए है इन में से कुछ symptoms मेरे साथ सही थे, कुछ symptoms मेरे साथ नहीं सही थे मतलब अगर 10 में से मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरे साथ 3 या 4 symptoms सही थे, बाकी symptoms नहीं सही थे तो इनसे केबल सिर्फ और सिर्फ अनुमाल लगा जाता है 100% sure नहीं हो सकते हैं इनसे तो कोई भी गलत कदम ना उठाए या बहुत ज़्यादा stress ना ले इन symptoms को देखके लोग आपके बन में इस तरीकी की बाते भर देते हैं कि नहीं ये सही होता है या मेरे साथ सही तो ऐसा बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आई होप की वीडियो अपके लिए यूसफुल रहा होगा वीडियो यूसफुल रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी प्रेग्डेंसी से रिलेटेड वीडियो देखन पर वाचिंग यू